नमस्गार दोस्टों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्टों आपको बता दे कि 24 जनवरी के शुबर 9 बज़ेशे दोस्टों यश में आपके जोन में आपकी चार शपने सच होने वाले हैं दोस्तों आपको बदा दें कि यश्मी बदलते गरहों कि चाल में कुछ ऐसे ही बड़े सुभी ओंग का निर्मान हो रहा है जहां पर इनका परवाव आपके जियों में कुछ ऐसे होगा कि आपके कारक्ण चतर में आपको बड़े शकलताईं मिलने वाली है जिन से आपके बहुत सारे शपने शकार होगी बहुत सारे आपके आर्थिक तंगे यश्मी खत्म होगी तोस्तों आपको बता कि जो गराव होते हैं हमेशा इनमें परिवर्टन होते रहते हैं हमेशा इनका बदलाव हमारी जोन पर शकार्तमक और नकार्तमक परवाव देते हैं और येश में जो शकार्तमक परवाव है इनका परवाव आपके जब भी परतेक छेतर पर होगा तो ये शी में आपको भी दायत तो होता है कि येश में आपको शाधा रहना चाहिए क्योंको दोस्तों जब भी गराश्रु भी तीटे में हैं अगर वो येश में आपको कोई भी गलत्ती करते हैं तो उन्होंका पूरा नकर्टम परभाव ही आपके उपर होगा तो येश्मी आपका करतेब होगा कि येश्मी आप परतेक छेतर में शादनी को रखते वे आगे बढ़ें ताकि आप शबी शबलताओं का अनंदर पूरे प्रिवार के साथ ले सके तो दोस्तों वीडियो काफी महत्पुन होगी इनने मिशना करें और शुरू से लेकर अन्त तक जरूर देखें इनमें आप बहुती महत्पुन जानकारी प्राप्त करेंगी कि येश्मी आपको कौन से छेतरों को लेकर शावदान रहने होगी कौन से कारे आपके लिए महत्प इसाइब लिंगे मैं जामातादि लिकेगा गुरू जी का सीधा सिर्वाद प्राप्त करेंगा तो दोस्तों भुर्य लिखेंगा प्रग्राप चैनल पर विने हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लें նाती बैल आइकन को प्रेश करके और प्रश्लेयट करने दोस्तों और जनाय आएंगी कि उनकी शबलता भी आपको प्रापत होंगी दोस्तों जो की घर के और और व्रवशाइद दोनों के जगह के लिए बहुत नी उचित इज्वित होंगे वी आपके शावधानिकी बात करें तो दोस्तों यह वी मैंस तत्हां धकान के वजश से कभी-कभी लेकिन दोस्तों यह गलति के वजशे आपको कोई भी बड़ी शिख मिलने को याश अरभी प्रखना था दोस्तों उस विक्ति के दोवारा पेशे समरिल कोई तकली फैदा हो शकती है इसको प्रान दोस्तों या शुमय आपके लिए उसमे होंगे आपके दिंजरा के लिए उसमे होंगे दोस्तों याश में इस रास्री के जातकों के लिए बैतरिन गरजतितियां बने हुई है दोस्तों आप अपने अंदर अद्बूत उर्जा याश में मैसूर करेंगे दोस्तों आर्थिक स्थिती को बहतर करने के लिए बहुत ही अनुकुल समय होगा घर का बातारण बहुत ही आनंदायक और खुश्णमा बना रहेगा इश्कुप्रान दोस्तों ये शुमे अपनी भावनों पर कंट्रूल करना बहुत ज़रूरी है कभी कभी आपके अतेदिक रोग टोक की वज़शे घर के शदे से परिशान हो सकते हैं दोस्तों कोई भी निले लेने से पहले एक बार पुनर विचार करना आपके लिए अतियावश्य होगा इसको प्राहन दोस्तों ये शुमे आपके कीशी काम के लिए घर के बुज़र दोवारा बिरोध खिला जा सकता है जिसकी वज़शे आपकी नराज़ी बढ़ेगी फिलाल दोस्तों पेशे का निवेश करना आपके लिए योगर हैगा कोई भी बड़े वस्तू की खरिदारी करने से यसमे आप परेज करें ये आपके लिए बैतर होंगे इस फिरआ दोस्तों ये ये शुमे जो दिन होगा आपके लिए जो समय होंगे आपके लिए मर मुतापित गतुधियों में समय वाइतित होगा प्रवावशाली दोगों के शाथ संपर केश्मे अर्थापित होगे जो कि दोस्तों आगित सेल कर आपके लिए लाब दायग रहेंगे दोस्तों अपने परिजनों की मदद करना आपको खुश रखेगा दोस्तों विद्यार्थी वर्ग भी अपने पढ़ाय के परती पूरी ध्यार लखें शाथी दोस्तों तो पर के बाद कोई चिंगता जनक इस्तिती उत्पन होशकती है दोस्तों ये जो आपके लिए शमय होंगे जिनकी वज़शे किसी नईदिक मित्र के शाथ का सुनी होने की भी शमहना बन रही है दोस्तों ये शमय ये वाओं को मोज मस्ति के अपैक्छा अपने किरियर वापिर भायुश वंदी युजनाओं पर ध्यान देने की जरत होंगी इसको प्रान दोस्तों ये शमय ये आप भागीदारी में वैपार करते हैं तो दोस्तों आपके भागीदारी के शाथ कुछ बातों के बारे में बिबाद हो शकता है जिनकी वज़शे भागीदारी तूटने की भी आशंका बन रही है दोस्तों किशी भी चीज को पाने क्या जीद यश्मे आपको नहीं रखना चाहिए दोस्तों यश्मे आपको थोड़ी तकलीप से भी गुजाना पड़ेगा पस्यती में बदलाव यश्मे आपको देखने को मिलेंगे इसको प्रांदोस्टों यहश्व में आप अधिक से अधिक स्वमय परिजनों के शाथ वहितित करने का प्रयाश करेंगे घर में किसी धार्मिक आयोजन समंदी योजनाई भी बनेगी दोस्तों नेतृत करने की आपके शमता बहुत कारे को सुचारू रूप से पूरे भी करेंगे प्रदोस्टों यहश्व में खर्चे के दिखता भी रहेगी जिनके वजशी कुछ तनाव रह शकता है किसी भी बाद बाद की सुती में शांत रहने में ही आपका बलाई होगा दोस्तों अपने रुजमर्रा की जिंद्गी से थोड़ा बिरेक लेकर मेत्र परिवार के शाथ या फिर अपके करेबी लोगों के शाथ थोड़ा वक्त बिताना होगा जिनकी वज़शे आपको नई उर्जा प्राप्त होंगी किसी नई काम की शुरुवात शकार्थमक तरीके से होने की वज़शे मन को शमाधान मिलेगा इसको प्राद दोस्तों या शुमर्य अगर आपकी केरियर को लेकर बात करें तदा दोस्तों भवश्यमर्दी उजणाओं को मुर्त रूप दिने का भी आप याश में कोशिश करेंगे इसको प्राद दोस्तों याश में आपके वाईशाय के लिए समय होंगे क्योंको दोस्तों याश में इन कारियों में नुक्षान दाई की सुतियां बनी होई है इसको प्राद दोस्तों याश में आपके केरियर के लिए जो समय होंगे मशनरी और कारखाने शमंदी बिजनस के लिए फाइदेमन परसुतियां बनी होई है दोस्तों ध्यान रखें कि कोई करीबी व्यक्ति की कारी छित्र में करमचारियों की बीच फूट डाल सकता है इसलिए दोस्तों बहतर होगा कि शवी गतिद्यों पर अपनी नजर रखें इसको प्राण दोस्तों यह शमय आपके केरियर के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि वह शाय में यह शमय कड़ी महनत के आप शकता होंगी पिता या फिर पिता शमान व्यक्ति का शयोग वह फिर शलाह आपके लिए बहुती लाब दाइग रहेंगी नोकरी पैशावक्तियों को काम की अधिक्ता के विजशे यह शमय भी शमय देना पड़ सकता है इसको प्राण दोस्तों यह शमय आपके लव लाइक के लिए समय होंगे दोस्तों पती पत्ने की बीच मदूर शमन बने रहेंगे प्राण दोस्तों यह शमय आपकी लव लाइक के लिए समय होंगे दोस्तों यह शमय पारेवरिक वातावरंग खुश्टमा रहेगा घर के शदिस्यों के शाथ मौज मस्ती और मरणजन शमन दी कारियों में भी शमय आपका वायतित होगा दोस्तों आपको बता दें यह शमय आपके लव लाइक के लिए समय होंगे पारेवरिक वातावरंग श्वाहत पूर्ण बना रहेगा तथा प्रेम शमन भी यह शमय माना दित रहेंगे इसको प्राण दोस्तों यह शमय अगर आपकी श्वाहत को लोकर बात करें तो दोस्तों अत्यदिक मेहनत की वज़शे ठकान और कमजोरी महसुद होगी दोस्तों याश्मे अपने खान पान के प्रती लापरवा ही ना बरतें तथा उचित आरां भी लें ये आपके लिए बैतर होंगे इसको प्रांदोस्तों याश्मे आपके स्वात के लिए जो समय होंगे दोस्तों शारी करूप से कुछ कैम जोरी महसुद हो सकती है काम के अधिक्ता के विज़शे तनाव भी आपके उपर हावी रहेगा इसको प्राहद दोस्तों यहशमे आपको बता दें आपके स्वात के लिए जो समय होंगे दोस्तों यहशमे खांसी जो खाम और फिर बुखार के शमस्या भी रहशकती है लापरवाई ना बरते वर्तमान मोश्वम से अपना बचाव यहशमे आवश करें यह आपके स्वात के लिए बैतर होंगे इसको बाद दोस्तों आपको बता दें कि यहशमे अनुचित खान पान के वज़र से पाचन समंदी समझ्या भी रहेगी यहशमे स्वात के परती बहुत अधिक शावधानी बरतने की आवशकता होंगी